तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हो Civil Engineering Support. मैं रोज़ आपके लिए कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई वीडियोज़ अपने चैनल पे लाता हूं। दोस्तों, आज मैं इस माध्यम से आपको बिल्डिंग मटेरियल्स का कुछ price बताने वाला हूं। सबसे इम्पॉर्टेंट मटेरियल हमारा सीमेंट होता है, तो क्यों ना हम सीमेंट से ही स्टार्ट कर लेते हैं। dalmia cement का रेट हमने पहले ही अपने चैनल पे डाल दिया है। आज मैं आपको ultratech cement का price बताऊंगा। आपको सीमेंट खरीदते समय किन-किन बातों का ध्यान देना चाहिए ये भी बताने वाला हूं। साथ ही साथ ये किस टाइप का सीमेंट है, कहाँ पे यूज करेंगे, उस चीज़ का भी मैं जिक्र इस वीडियो में करने वाला हूं। दोस्तों, सीमेंट के बोरी पे बहुत सारे कोड लिखे हुए रहते हैं जो कि एक कोड वर्ड रहते हैं, उनको डिकोड करना पड़ता है। तो सबका कुछ ना कुछ मीनिंग होता है। अगर आप जैसे कि हमारा मैन्युफैक्चरिंग डेट होता है और सीमेंट का expiry date लगभग लगभग तीन महीने का होता है। तीन महीने के बाद में आप अगर सीमेंट इस्तेमाल करते हैं तो उसका गुणवत्ता में बहुत ज़्यादा कमी आ जाएगा और उस वो एक्सपायर कर जाता है। सिंपली समझिए कि तीन महीने के बाद सीमेंट जो है वो एक्सपायर कर जाता है और एमआरपी वगैरह कुछ लिखा हुआ रहता है। तो एमआरपी तो खैर मैं आपको इस वीडियो में बताने ही वाला हूँ। साथ ही साथ expiry date देखने के लिए आपको डायरेक्ट जो है वो expiry date नहीं लिखा रहता है, इस पे इस पे मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखा हुआ रहता है, उससे आपको कैलकुलेट करना पड़ता है। और मैन्युफैक्चरिंग डेट भी आपको जो है वो नहीं लिखा हुआ रहता है, वो कोडवर्ड के हिसाब से वीक और मंथ इस हिसाब से आपको ईयर, वीक और मंथ के हिसाब से कैलकुलेट करके निकालना होगा। ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारे चैनल पर जाएंगे तो बोरी पे जो जो लिखा रहता है, जो भी हमारे कोड्स वगैरह रहते हैं, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग डेट, expiry date जिस तरह से मैंने बताया तीन महीने का होता है, और मैन्युफैक्चरिंग डेट को किस तरह से पढ़ना है और साथ ही साथ किस टाइप का सीमेंट है। दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगी कि सीमेंट भी अलग-अलग तरीके के होते हैं, जैसे कि ppc होता है, psc होता है, opc होता है, ठीक है, तीन तरह के सीमेंट होते हैं। जैसे कि नॉर्मल कंडीशन में हम ppc ही इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि ये आप अल्ट्राटेक का सीमेंट देख रहे हैं, ये ppc ही है। इसका फुल फॉर्म की अगर बात कर लेते हैं तो पोर्टलैंड पोजिलाना सीमेंट। दोस्तों, ppc का मतलब ये हुआ कि ये किस विधि से बना हुआ है और इसके अंदर क्या-क्या है, हम इंजीनियर को इससे ही पता चलता है। जैसे psc हो गया और मैंने बताया opc हो गया, जहाँ पे देखते हैं कहीं पे जैसे कि ऐसा इलाका जहाँ पे मतलब कि नाली बन रहा हो, नाली में हमेशा देखते हैं कि वहाँ पे नाली में पानी का स्रोत तो हमेशा रहता है, तो उस जगह हम लोग ppc का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ देखिए Portland pozzolana cement, fly ash based यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये ppc cement है, ठीक है। पचास के जी का बोरी है।
अभी जो हमने लॉट मंगवाया है, जो खेप आई है सीमेंट की, ये हमें पड़ा है दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति बैग की। जी हाँ फ्रेंड्स, 50 केजी का बोरी दो सौ पचहत्तर रुपये यानी कि पौने तीन सौ रुपये प्रति बोरा के हिसाब से हमें ये जो है वो मिला हुआ है। दोस्तों, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ये पूरा फिक्स रेट है। सीमेंट का जो रेट होता है वो दुकानदार पे वेरी करता है, वो डीलर पे वेरी करता है, और आप कहाँ से सीमेंट खरीद रहे हैं, चूँकि ये फैक्ट्री में बनता है, ये हर जगह तो बनता नहीं है, फैक्ट्री में बनता है, तो उस फैक्ट्री से आपका जो इलाका है वो कितना दूर है, उसके ट्रांसपोर्टेशन के अनुसार भी जो है वो इसके रेट घटते बढ़ते हैं। अगर बहुत फैक्ट्री से बहुत ज़्यादा दूर हुआ तो वो ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज आप पे ही ऐड होगा। तो इस तरह से मैं जहाँ पे हूँ अभी यहाँ पे जो है वो दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति बैग के हिसाब से मुझे मिला है। उम्मीद करता हूँ आपके एरिया में भी इसी से मिलता जुलता पाँच दस रुपया कम बेसी जो है वो मिलेगा। और जो जिस जो भी फैक्टर है वो मैंने आपको बता दिया है। तो फिर मिलते हैं, उम्मीद करते हैं जानकारी काम की होगी। धन्यवाद।